हेलो, नमस्कार, स्वागत है आपका Sgr Education में। हम बात करेंगे 10 ऐसे MCQs पे जो कि hetvabhasha और फैलेसी के टॉपिक पे पूछे गए हैं आपके प्रीवियस एग्जाम में। देखिए, ये सीरीज़ इसलिए इंपॉर्टेंट है कि हम लोग कोशिश कर रहे हैं आपको एक डेली डोज क्वेश्चंस की देने के लिए, ताकि आप लोगों को तैयारी जो है आप लोगों की इफेक्टिव हो सके, क्योंकि आपको पता है रात को 10 बजे unacademy पे रोज़ फ्री क्लास MCQ की आती है। तो अगर हम क्वेश्चन को पढ़ेंगे, उन क्वेश्चंस को जानेंगे जो एग्जाम में पूछे गए हैं, और अगर हम दो ढाई महीने अच्छे से तैयारी करेंगे तभी हमारे एग्जाम में जो है हम अच्छे तरीके से परफॉर्म कर पाएंगे। तो देखिए, एक तो यहाँ पे unacademy पे हम लोग, अ, आपको पता है Plus Courses में पूरा कोर्स करवाते हैं, तो 26 मई तक 2 महीने में हम लोग पूरा कोर्स करने वाले हैं कॉमर्स और paper 1 का। और अगर आप भी एक सीरियस प्रिपरेशन करना चाहते हैं कॉमर्स की और सीरियस प्रिपरेशन करना चाहते हैं जनरल paper 1 की, तो आप unacademy के Subscription में आ जाइए, जहाँ पे रोज़ सुबह 11 बजे क्लास होती है 1.5 घंटे की कॉमर्स की, और रोज़ शाम को प्लस की क्लास होती है paper 1 की, और रोज़ फ्री क्लास होती है रात को 10 बजे की। तो unacademy में अब आप क्या कर सकते हैं, अपने अटेम्प्ट के हिसाब से Subscription प्लान ले सकते हैं। जून 2023, उसके अलावा दिसंबर 2023 और उसके अलावा जून 2024। अब अगर आप 12 महीने के यहाँ पे जो है Subscription के साथ जाते हैं तो आपको 3 महीने एक्स्ट्रा देगा unacademy और 25% डिस्काउंट भी देगा अगर आप कोड यूज़ करेंगे SGRYT। एक बार आप लोग जो है लिंक डिस्क्रिप्शन में है, चेक करिएगा। हाँ, मैं आपको जो है सभी ऑफर्स उस लिंक के अंदर जो है वो कंबाइंड है। और अगर आप सीरियस वे में तैयारी करना चाहते हैं अपने अटेम्प्ट के लिए और पूरी तैयारी करना चाहते हैं, जैसे कि पहले क्लासेस हो जिसमें थ्योरी पढ़ें आप, उसके बाद रिवीजन पे आएँ, तो आप unacademy को इसको ज़रूर कंसिडर कर सकते हैं, क्योंकि एक ही Subscription में ugc net के आप किसी भी Educator से पढ़ सकते हैं हमारे, और सारी टेस्ट सीरीज़ भी आपको मिल जाती है, नोट्स भी मिल जाते हैं। तो देखिए, हम लोग जो है वो सवाल कर रहे हैं और hetvabhasha के। पहला सवाल इस दिशा में जो है वो है कि भाई अपीलिंग टू द पीपल क्या कहलाता है। आई थिंक ये काफ़ी ईजी क्वेश्चन है, सब लोगों को ही मेरे ख्याल से ये आता होगा। तो अपीलिंग टू पीपल जो है वो एड पॉपुलम की फैलेसी कहलाती है, और यही एक रीज़न कि जो ज़्यादा लोग देख रहे हैं, जो ज़्यादा लोग कर रहे हैं, वही सही होगा। इस दिशा में हम कभी-कभी चले आते हैं। मैं आपको ना एक फैक्ट और बताता हूँ, <coughs> सॉरी, ये फैक्ट ये है कि इसे अपील टू द मेजॉरिटी भी कहा जाता है, ठीक है, कि भाई कई बार आपने सुना होगा कि बीजेपी में कई लीडर ये बोल दे कि भाई हम तो जो है वो सब कुछ सही कर रहे हैं, तभी तो देशवासी हमको जिता रहे हैं। बात हालांकि ठीक है, लेकिन आधी ठीक है। भाई वोट जो उनको मिले हैं वो 30 से 34% है, तभी उनके प्रधानमंत्री बने हैं, लेकिन 60-65% वोट नहीं मिले हैं, इसीलिए प्रधानमंत्री सबके होते हैं, प्रधानमंत्री उनके भी हैं। तो ये एड पॉपुलम का भी कभी-कभी जो है वो इस्तेमाल कर लेते हैं नेता लोग, appeal to the masses, common belief fallacy या अपील जो है आर्ग्यूमेंट फ्रॉम कंसेंसस। तो ये देखना कि भाई जो चल रहा है वो बिल्कुल सही है, मेजॉरिटी जो है वो हर तरफ सही होती है, ज़रूरी नहीं है। मेजॉरिटी में कभी-कभी जो है हम लोगों को अपवाद नहीं दिखते हैं और इसीलिए हम हमेशा जो है अगर रेशनलिस्ट किस्म से सोचेंगे तो अपील टू पीपल जो है वो हमको अपील नहीं करेगी। तो which of the following hetvabhasha fallacy is involved in the argument sound is eternal because it is caused, कि भाई साउंड एटर्नल है क्योंकि वो कॉज होती है। आप जो चीज़ देखो, जो चीज़ एटर्नल होगी कि भाई सर्वव्यापी है और फिर वो कॉज कैसे हो सकती है कि किसी ने बनाई है, तो ये दोनों बातें विरोधाभास हो गया यहाँ, तो विरुद्ध और कॉन्ट्रडिक्टरी फैलेसी जो है वो कमिट हो गई। तो आप लोग वीडियो पॉज करके आंसर दिया करो, कमेंट में अपना स्कोर शेयर करा करो कि भाई 10 में से कितने आ रहे हैं, तो आंसर सोच लिया करो और देखा करो भी 10 में से कितनी गलतियाँ आपने की है और स्कोर शेयर करा करिए ताकि आप लोगों का स्कोर मैं भी पढ़ सकूँ और मुझे पता लग सके कि भाई कैसा आपका परफॉर्मेंस चल रहा है। तो आप सबको पता है कि विरुद्ध या कॉन्ट्रडिक्शन की जो फैलेसी होती है उसमें ना एक खासियत होती है कि भाई आप एक तरफ एक बात कर रहे हो कि ये चीज़ इटर्नल है, इटर्नल तो वो होती है जो सर्वव्यापी होती है, किसी के द्वारा बनाई नहीं जा सकती। दूसरी तरफ आप कह रहे हो कॉज है, तो कॉज तो जो है एटर्नलिटी को प्रूव नहीं कर रही, उल्टा उसकी नॉन एटर्निटी को प्रूव कर रही है। तो ये ऑटोमेटिकली जो है आप लोगों की फैलेसी हो गई कॉन्ट्रडिक्टरी या विरुद्ध की। अगला है कि all knowable objects are nameable, the pot is knowable object, therefore the pot is nameable. तो यहाँ पे देखिए कि तीनों ही पॉजिटिव बेसिस पे चल रहा है, तो तीन तरह की फैलेसीज यहाँ पे आएगी कि भाई केवल न्याय इन्फ्रेंस आएगा, केवल न्यायी, केवल व्यतिरेकी और अन्वय व्यतिरेकी। तो ये होता है ऑल पॉजिटिव, ये होता है केवल व्यतिरेकी आपका ऑल नेगेटिव, और अन्वय व्यतिरेकी होता है पॉजिटिव प्लस नेगेटिव। तो जहाँ बात पॉजिटिवली जो है वो इन्फर की जा रही हो और सब कुछ हो कि भाई पॉजिटिवली ही आप इन्फ्रेंस पे आ रहे हैं, यूनिफॉर्म एग्रीमेंट के थ्रू ही आ रहे हैं, तो उसे केवल न्यायी इन्फ्रेंस जो है वो कहा जाता है। जैसे मैं हमेशा बोलता हूँ कि पसंद अगर माँ बाप की तो सब केवल न्याय, और पसंद आपकी तो सिर्फ केवल व्यतिरेकी। ये एग्जाम्पल से आप लोग याद रखा करिए। तो which of the following fallacy is an attempt to protect one's claim from any potential refutations and thus preserve their existing belief. तो देखिए इनमें से कौन सी फैलेसी ऐसी है जो कि एक व्यक्ति अपना क्लेम प्रोटेक्ट करता है आ, किसी भी पोटेंशियल रिफ्यूटेशन से ताकि उसकी जो एग्जिस्टिंग बिलीफ है वो बन जाए या बनी रह सके। तो ad populum, ad hominem, ad hoc या एड मिस्कॉर्डियम। तो मैंने आप लोगों को ये फैलेसी कई बार समझाई है और मैं ये भी कहता हूँ कि ये हकीकत में फैलेसी है भी नहीं। तो एड हॉक का जो क्लेम होता है ना वो हकीकत में लॉजिकल फैलेसी नहीं है, ये रेटोरिकल स्ट्रैटेजी है। और रेटोरिक का मतलब क्या होता है कि अपनी बात को इस तरीके से पेश करना कि हर वो व्यक्ति जो आपको सुन रहा है वो आपकी बात पे यकीन कर ले। तो रेटोरिक जो है वो फेवरेबल आर्ग्यूमेंट देने का तरीका है। तो कई बार आपने देखा होगा कि जो न्यूज़ डिबेट्स में जो है अक्सर हम देखते हैं कि भाई कांग्रेस, आप या बीजेपी इनकी फाइट चल रही होती है, तो इस इन लोगों के जो प्रवक्ता होते हैं तो कोई सवाल पूछा जाता है क्या और आंसर देते हैं क्या। तो आप कभी-कभी अगर उनको लगता है कि भाई अपना क्लेम जो है वो थ्रेटन हो रहा है, कोई काउंटर एविडेंस आ रहा है सामने से, तो वो एक ऐसी उल्टी सीधी बात बोलेंगे जो उन्होंने जल्दबाजी में बनाई है और अनरीजनेबल है, लेकिन वो अपने ओरिजिनल क्लेम को बचाने की कोशिश करते हैं, तो ऐसी फैलेसीज को जो है हम एड हॉक फैलेसी कहते हैं। साथ ही साथ अब अगला सवाल ये है कि असिद्ध, सव्यभिचारा, सत्प्रतिपक्षा या बाधिता। तो देखो इसमें सबसे आसान ये है कि बाधित से आप याद रख सकते हैं कि बाधिता की जो फैलेसी है वो तब आती है कि भाई एक पर्टिकुलर क्लेम जो है वो आप लोगों का सेटल हो जाता है कि भाई एक और आपने प्रमाण का यूज़ कर लिया है जो ग्रेटर है। इसका मतलब ये है कि जब मिडल टर्म कॉन्ट्राडिक्ट हो रही है बाय सम अदर प्रमाणा एंड not by inference. तो जैसे मान लो कि भाई आपने कहा कि हमने जो है वो खूब पढ़ाई करी थी लेकिन सर रिजल्ट नहीं आया, और हम तो रोज़ बहुत पढ़ते हैं लेकिन हमारे MCQs में नंबर नहीं आ रहे। तो कभी-कभी जो हायर प्रमाण है कि भाई आपने मुझे बोला चलो मैंने मान लिया, लेकिन अगर एक दिन मैं आके खुद आपके घर पे देखूँ कि आप कितनी पढ़ाई कर रहे हैं, आप तो पूरे दिन फ़ोन वोन चलाते रहते हैं, तो मेरे देखने पे मुझे ज़्यादा यकीन होगा। तो जो हायर मीन ऑफ जो है प्रमाण है, अगर मैं उससे कॉन्ट्रडिक्ट कर देता हूँ आपकी वो बात जो आपने मुझे कही थी एक लोअर मीन ऑफ प्रमाण से, तो मैं अनुमान से ज़्यादा तो प्रत्यक्ष को मानूँगा ना, तो फिर यहाँ पे बाधित आ जाता है। और ऐसे ही असिद्ध है तो ये आपका असिद्ध कनेक्ट हो जाएगा फैलेसी जिसे अनप्रूव्ड मिडल की, कि भाई अभी तो मिडल टर्म ही प्रूव नहीं हुई है, तो जो फैलेसी जो है तब अराइज हो जब मिडल टर्म ही प्रूव नहीं हुई है, और मिडल टर्म पे ही आपको पता है सब कुछ आधारित होता है, तो ये असिद्ध की फैलेसी आ जाती है कि भाई सिद्ध ही नहीं हुआ है। तो ये ए का फोर और डी का टू से आप आसानी से निकाल सकते थे। सव्यभिचारा की फैलेसी को इर्रेगुलर मिडल की फैलेसी कहा जाता है और सत प्रतिपक्षा को जो है वो कहा जाता है फैलेसी जहाँ पे मिडल टर्म कॉन्ट्राडिक्ट हो जाए किसी और मिडल टर्म से। मेरा पूरा इंडियन लॉजिक का कोर्स है, आप जाके प्लेलिस्ट के सेक्शन में देखिए, वहाँ पे आपको इंडियन लॉजिक की आठ लेक्चर्स में पूरा कोर्स जो है वो यूट्यूब पे फ्री ऑफ कॉस्ट मिल जाएगा। उसको करिए ज़रूर अगर नहीं करा आज तक तो, और लॉजिकल रीजनिंग भी करिए। इससे पहले मैंने हायर एजुकेशन की सीरीज़ डाली है, छः वीडियोस डाली हैं, उसमें सारे लेटेस्ट अभियान मैंने कवर कर लिए हैं जो पेपर में आपसे पूछे गए थे, उनको करिए। किसी भी चीज़ को अभी छोड़िए मत बाद के लिए, बाद में चीज़ें कवर नहीं होती हैं पेपर से जस्ट पहले। ये बेस्ट मौका है पढ़ाई करने का अभी, और जो लोग अभी पढ़ेंगे वही कहीं ना कहीं जो है उनकी तैयारी पूरी हो पाएगी जून अटेम्प्ट के लिए। अगला सवाल है कि मिस्टर एक्स पेनीलेस हैं and he should be preferred for admission to the college. तो ये तो देखिए सीधी सीधी बात है कि होमिनम, मिसकॉर्डियम, एडबैकुलम या इग्नोरतो एलेंची के जो है ऑप्शंस में आप देखेंगे तो ये मिसकॉर्डियम हो गया, जिसे अपील टू पिटी भी कहा जाता है कि भाई बेचारा बन जाना या फिर जो है अपने आप को जो है इस तरीके से दिखाना कि भाई हम तो जो है वो कुछ भी नहीं है। जैसे वो एक यूट्यूब पे मीम है, मीम है कि मैं गरीब हूँ ऐसा करके। तो if someone try to win support, अगर कोई जो है सपोर्ट जीतने की कोशिश कर रहा है किसी आर्गूमेंट और आइडिया पे अपने ओपोनेंट की फीलिंग को पिटी या गिल्ट में ले जाने से, तो इस तरह का जो क्या कहते हैं आर्ग्यूमेंट है उसे गैलीलियो आर्ग्यूमेंट भी कहा जाता है। तो भाई ये ज़्यादातर आप देखेंगे कि अरे बांग्लादेश है, बेचारे जीत भी गए तो क्या है। तो कई बार हम लोग देखते हैं कि भाई ये अपील टू पिटी छोटी टीम्स के साथ हो जाता है कि भाई इंडिया जीत गई तो कोई बड़ी बात नहीं है, लेकिन वो जीत गए तो इतना जो है नागिन डांस करके दिखाएंगे जिसकी कोई हद नहीं है।
तो वो इसीलिए कि भाई अगर वो हार गए तो उनका कुछ नहीं जाता, वो तो अंडरडॉग्स हैं। तो अंडरडॉग प्ले करना, appeal to pity, appeal to misericordiam, ये फैलेसी जो है ये कहलाती है। अगला सवाल कि you say you want to reform the criminal justice system, do you want to free all the criminals, कि क्या तुम सभी क्रिमिनल्स को जो है वो खुला छोड़ दोगे अगर तुम क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम को जो है रिफॉर्म करना चाहते हो तो? तो आप आपराधिक न्याय प्रणाली में सुधार करना चाहते हैं और आप सभी अपराधियों को मुक्त करना चाहते हैं क्या? इस तरह की फैलेसी जो है वो किसी के स्टैंड पे की जा रही है। तो जब हम अब कहते हैं ना कि भाई किसी की पोजीशन को वार करना स्ट्रॉमैन फैलेसी कहलाता है। जो स्ट्रॉ स्ट्रॉमैन होता है वो क्या होता है, जो स्केयरक्रो होता है जिससे जो है खेतों में जो है वो कौवों को डराने के लिए लगाया जाता है, तो वो लाइफलेस होता है, हार्मलेस होता है। तो जब एक व्यक्ति किसी व्यक्ति की पोजीशन को अटैक करे ना, तो कई लोगों को ना ये समझ में नहीं आता था जब मैं समझाता था ये वाली फैलेसी। तो अगर आप ये अभी तक भी नहीं समझें कि सर पोजीशन पे अटैक करना क्या होता है, देखो पोजीशन पे अटैक करने का मतलब होता है, ये हमने हमें सिखाया बिग बॉस की जो है करिश्मा तन्ना ने, उसने उसने उस अटेम्प्ट में जो है वो जो स्टैंड लिए गौतम गुलाटी के खिलाफ कि भाई मैं ये स्टैंड लेती हूँ, मैं ये स्टैंड लेती हूँ, तुम लोग स्टैंड नहीं लेते। हमको तो तब पहली बार मतलब पता लगा, अब तो खैर उस ज़माने बाद तो हमने नहीं देखा बिग बॉस जैसा फालतू चीज़, लेकिन तब क्या करें, तब तो खाली थे, देख लिया करते थे। तो ओपोनेंट के स्टैंड पे, ओपोजेंट ओपोनेंट के पोजीशन पे वार करना जो है, और ऐसा वार करना जो कि कहीं ना कहीं आप उसकी पोजीशन पे वार कर रहे हैं जो ओपोनेंट डजेंट रियली होल्ड। तो ऐसी चीज़ें जो है वो चीप एंड ईजी तरीका होती है कि अपने आप को जो है वो ज़्यादा स्ट्रॉन्गर दिखाना, और कहीं ना कहीं अ, ये आर्ग्यूमेंट भी इसी तरफ इशारा कर रहा है। अगला सवाल कि in which of the following type of hetvabhasha ये फैलेसी कहलाती है इर्रेगुलर मिडल टर्म की फैलेसी। तो सव्य बेचारा जो है वो यहाँ पे सीधा इजी आंसर है, जिसमें कि हम लोगों ने अभी पीछे ही रिवाइज किया था कि भाई जितनी भी फैलेसीज हैं जिसको हम इंडियन लॉजिक में hetvabhasha के तौर पे कंसिडर करते हैं, जहाँ मिडल टर्म हमको लगती है रीज़न है लेकिन वैलिड रीज़न नहीं होती है, और इसी के तहत हमने जो सव्य बेचारा की फैलेसी है उसे इर्रेगुलर मिडल की फैलेसी कहा जाता है, जिसमें कि हम लोग हमेशा एक एग्जाम्पल याद रखेंगे कि भाई साउंड एटर्नल है। अब यहाँ पे आपने साउंड को बोल दिया कि वो सर्वव्यापी है, वो एटर्नल है, लेकिन एक तरफ फिर आप कहेंगे कि नहीं नहीं ये ऑडिबल है। तो जो चीज़ जो है आपने यहाँ पे खुद ही कंफ्यूज कर दिया मिडल टर्म से, तो ये इर्रेगुलर मिडल कहलाया कि एक तरफ जो है वो आपकी मिडल टर्म इशारा नहीं कर रही है। तो फर्स्ट आंसर होगा। अगला सवाल नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछा गया है कि एक fallacy occurs when the middle term appears to be the reason, reason लगती हो बट वैलिड रीजन ना हो। इंडियन लॉजिक में फैलेसी को hetvabhasha कहा जाता है। तो ये बिल्कुल करेक्ट एक्सप्लेनेशन है। कई बार लोगों को लगता है कि सर इसका नॉट नहीं हो सकता था क्या? इसका नॉट नहीं हो सकता, क्योंकि देखिए ऊपर वाली टर्म ये कह रही है कि जहां हमको लगे कि भाई मिडल टर्म रीज़न है इस बात का, लेकिन हकीकत में मिडल टर्म रीज़न है ही नहीं। तो जब मिडल टर्म रीज़न नहीं है तो मिडल टर्म की हेतु का दोष hetvabhasha हो गया ना। मिडल टर्म का फॉल्टी होना, मिडल टर्म का जो है वो गलत होना, हेतु दोष होना, हेतु का गलत होना, तो वो hetvabhasha कहलाता है। तो इसीलिए तो इसे जो है वो hetvabhasha कह रहे हैं। हेतु दोष, मिडल टर्म जहाँ रीज़न लगे बट वैलिड रीज़न ना हो, तो हेतु दोष माने hetvabhasha. इनमें से hetvabhasha का क्या कैरेक्टरिस्टिक है? क्या वो इनवैलिड होती है, अनसाउंड होती है, इनफॉर्मल होती है या ऑल ऑफ द अबव? तो आंसर है कि hetvabhasha जो है वो वैलिडिटी का मतलब है कि एक आर्ग्यूमेंट वैलिड होगा जब हर केस में उसके प्रीमाइसेस ट्रू हो और कंक्लूजन भी ट्रू हो, अदरवाइज इनवैलिड हो जाएगा। साउंडनेस का मतलब है कि वैलिड भी हो, प्रीमाइसेस भी ट्रू हो। और फिर, और ये मैं इंडियन लॉजिक के हिसाब से बता रहा हूँ, लॉजिकल रीजनिंग के हिसाब से नहीं कह रहा हूँ। वैलिड और साउंड, उसमें वैलिड वो होता है जो डिडक्टिव होता है, ठीक है, फिर वही साउंड होता है। फिर जो है ये ध्यान रखने वाली बात है कि इन आ, आपका इंडक्टिव जो लॉजिक होता है वो स्ट्रॉन्ग और वीक होता है, तो उसके बेसिस पे फिर कोजेंट अनकोजेंट लेते हैं, ठीक है। तो ये इनफॉर्मल भी रहेगा, तो फॉर इनफॉर्मल का एस्पेक्ट जो है वो इसका hetvabhasha से निकल के आता है। तो चलिए ये भी जो है सीधा-सीधा सेट था, 10 में से कितने आए ज़रूर बताना, और वीडियो को लाइक करिए ताकि लोगों के पास ज़्यादा इस तरह के काम के वीडियो पहुँचें और कम पहुँचे ऐसी चीज़ें जो कि सिर्फ स्पेकुलेशन पे पूरे ugc net के सर्कल में यूट्यूब पे बनाई जा रही है। और बेल आइकन ज़रूर हिट कर दीजिए, और अगर नोटिफिकेशन नहीं आता है तो अनसब्सक्राइब करके फिर सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि नोटिफिकेशन आपको आता रहे, क्योंकि हम आगे आपको और वीडियोस जो है वो लाते रहेंगे। शुक्रिया।